नमस्कार, MP9 Network में आपका स्वागत है 2 अक्टूबर को चीला बलौदा बजार ODAF होने जा रहा है लेकिन इस ODAF की चमीनी हक्किकत क्या है? देखे इस खास रिपोर्ट में 36 गड़ के बलौदा बाजार जिले को खुले में श्रौच मुक्त खूशत करने ही तू 2 अक्टूबर की तारीक निर्धारित की गई है इस तारीक तक बलौदा बाजार जिले के बलाइगर को भी खुले में श्रौच मुक्त किये जाने का लक्ष सभी अधिकारियों को दिये जाने की बात मुख्यो मंत्री डॉक्टर अमन सिंग ने कही थी इस लक्ष को पूम होने में मात्र 30 दिन का समय बचा है लेकिन अभी तक बलाइगर ब्लौप के 112 ग्राम पंचायतों में से लगभग 30 से 40 पंचायत ही खुले में श्रौच से नुक्त हुई है बाकी पंचायतों का कार्यक चल रहा है लेकिन ODF खुशिक पंचायतों में भी ज्यादातर लोग बाहर ही श्रौच करने जाते है जिनकी मानसिकता बगले जाने की आवश्यकता है अधिकतर पंचायत के सरपंच एवं पंच के पदपर महिलाय आसीन है लेकिन खुशिक पंचायत भवन में भी शौचालय नजर नहीं आता बहुत से ग्राम पंचायतों को कागजों में ही ODF कर दिया गया जबकि जमीनी हकिकत कुछ और ही है इस मामने में जिला कलेक्टर राजेश सिंग राना का कहना है कि लोगों को शौचालय का उप्योग करने के लिए प्रेरत करना होगा तभी स्वच्छता का लक्षे पून रूप से साकार होगा यहीं वज़े है कि खुब जिला कलेक्टर गाउं गाउं जाकर लोगों को समचाईश दे रहे है यहां बिलाईगर जन्पत में गाउं पंचायतों में सुच्छालय निर्माण और उनका उप्योग सुनिश्चित करने के लिए आम जुच्छामी नाम को उताएंगे उनकी सहभागिता के लिए प्रेरिप किया गया देश के प्रधानमंत्री में शेहरी और ग्रामीन प्षेत्र को खुले में श्रौच मुप्त करने के लिए प्रदेश और जिला प्रशासन को जवावदारी सौपी थी जिसमें कुछ हद तक तो सफलता भी मिली लेकिन बलोदा बाजार जिले में शौचालय बनाने के लक्षे को जबरन पूरा किया जा रहा है जिले के अधिकांज प्रामीन प्षेत्रों में शौचालय निर्मान के नाम पर सिर्फ औप्चारिक्ता का निर्वाह किया गया शौचालय के नाम पर तीन तरफ तीवार उठा कर छोड़ दी शौचालय में ना तो शीत लगाई और ना ही केत लगाना उचित समझा और तो और कड़ा भी नहीं खोदा गया यहीं वज़े है कि महिला और पुरुष पहले की भाती खुले में शौच करने को मजबूर है वहीं बहुत से ऐसे लोग भी है जो शौचालय बनाने में बिल्कुल असमर्थ है उन लोगों के घर में नाम मात्र का शौचालय प्राम पिंचायाद द्वारा बनाया जा रहा है जो घटिया निर्मान के चलते 6 माह भी नहीं टेक सकेगा जानकारी के मुताबिक जो शौचालयों का निर्मान किया जा चुका है उनकी स्थिती वेहद बैनिया है कहीं कहीं सिर्फ शौचालय का धाचा खड़ा है लेकिन उसमें न तो सैप्टिक टैंक है नहीं सीट शौचालय निर्मान के ये खर्च हो रहा है सरकारी पैसा पूरी तरह ब्रश्टाचार की भीट चर्ता दिखाई दे रहा है बावजूद इसके कोई प्रशास्निक कार्रवाई होती फिलहल नजर नहीं आ रही है अब बरसाद में हम लोग किसान अद्मी कहां सोचालय बना सकेंगे साब तो सासन के दोरा पैसा मिल रहा है वो पैसा भी नहीं मिल रहा है आपने देखी होगी इस रिपोर्ट में सोचालय और इसकी जमीनी हकीकत क्या है क्या दो अप्टूगर तक बिलेगड बलोदा बजाता ही 36 गड़ ओडियस हो जाएगा क्या 27 दिने में इतना बड़ा लक्ष पूरा हो जाएगा या फिर कागजों में ही ओडियप कहलाएगा अब सूचने वाली बात है केमरा परसन वेट प्रकाश के साथ करन साहू इंपिन इनेटर बिलेगड़